स्टॉक में देखेंगे तो आज बड़ी तेजी आते हुए दिखी है। बड़ी तेजी क्या, आज इस स्टॉक में अपर सर्किट लगते हुए दिखा है। तो क्या खबर रही, आगे के क्या ट्रेंड रहे, इसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। यहाँ देखेंगे rules allow long term power generator to sell sell power in short term market. Power generator can sell power on short term if they don't get the schedule from discom. Discom क्या है? डिस्कॉम एक रेगुलेटरी है जो पावर जो रिटेलर है, जो कंज्यूमर है, उसको डिस्ट्रीब्यूट करती है। Discom need to give it schedule to two hour before the day ahead market discom. और ये सब, ये सभी न्यूज अगर आपको बहुत सिंपली समझना है तो मार्केट साइंटिस्ट में अभी अभी हमने अपलोड करा, इसको जाकर के फाइंड आउट करेंगे। यहाँ भी मैं आपको बता देता हूं कि गवर्नमेंट ने कहा है कि जितने भी पावर के जनरेटर हैं, जितने भी पावर के डिस्ट्रीब्यूटर हैं, उनको कहा है कि तुमको एक फिक्स प्राइस गवर्नमेंट से चाहिए। तो व्हाटएवर रीजन के कारण जो पावर जनरेटिंग कंपनियां थी वो पावर खुद के पास रिजर्व रखती थी, या जिसको पावर कंज्यूमर है उसको डायरेक्ट बेचती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं, अब पावर जनरेटर प्रोड्यूसर को एक्सचेंजेस के थ्रू ही पावर को सेल करना पड़ेगा। आप रिजर्व नहीं कर सकते हैं अगर आपको फिक्स्ड प्राइस चाहिए, जिसके कारण आईएक्स के वॉल्यूम में 20% तक के ग्रोथ के एक्सपेक्टेशन माने जा रहे हैं। और यही कारण रहा कि आज 5% की तेजी इस स्टॉक में दिखी। अब आगे के ट्रेंड को समझे इससे पहले जरूर शेयर करेंगे दोस्तों से। बहुत सारे लोग मुझे लगता है कि फंसे रहे होंगे। पिछले दो साल से स्टॉक अंडर परफॉर्म है। वन ईयर में भी देखेंगे तो स्टॉक ने नॉमिनल रिटर्न दिया है। इस एक्सपेक्टेशन ट्रेंड का तो था ही, एक बड़े खबर के एक्सपेक्टेड तो सभी लोग कर ही रहे थे और वो खबर आखिरकार आते दिखा है। जो डिलीवरी है वो भी इस स्टॉक में बेटर दिख रही है और टेक्निकल ट्रेंड भी देखेंगे तो एक बड़ा रिवर्सल ट्रेंड भी इस स्टॉक में दिख रहा है। यहाँ देखेंगे तो टेक्निकल रिवर्सल ट्रेंड दिख रहा है। वन वीक में भी, वन मंथ में भी, वन मंथ में तो स्टॉक सेक्टर को नहीं आउट परफॉर्म कर रही है, लेकिन वीकली टाइम फ्रेम पे कर रही है और मुझे लगता है कि ये ट्रेंड कंटिन्यू करते दिख सकता है। आज का वॉल्यूम 95 करोड़ और 4 लाख बायर जो है, लगभग 5 लाख बायर अभी भी दिख रहे हैं और रिसेंट के one of the highest volume के साथ ब्रेकआउट किया। चार्ट को देखिए डेली टाइम फ्रेम पे, ये जब भी स्टॉक ब्रेकडाउन हुआ, ये न्यूज वाले ब्रेकडाउन ही थे कि नेक्स्ट टू ईयर में वो कैपिंग को लेकर के। अब यहाँ देखेंगे ये सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रही है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर जितने भी हैं वो 140 के नीचे के एसएल को चाहें तो फॉलो करें और एक बार ये रेंज को ब्रेकआउट करें 155 जैसे लेवल को तो बड़ा ट्रेंड दिखेगा, जहां पहला टारगेट 172, दूसरा टारगेट 240 और तीसरा 320 से 500 प्लस तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और ये खबर मुझे लगता है कि श्योरली इस स्टॉक के ट्रेंड के लिए काफी बड़ा होने वाला है। यहाँ देखेंगे पहला, चूंकि पास्ट टू ईयर से स्टॉक एक रेंज में कंसोलिडेट है, ये वाला रेंज, तो इस ब्रेकआउट से पहला ये टारगेट लेंगे, उसके बाद हम ये वाला 240 वाला टारगेट लेंगे और जो तीसरा टारगेट होगा वो हमारा 300 प्लस वाला टारगेट, 300 टू 500 वाला टारगेट।